हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू शिक्षा कैसे आप सब आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे तंदुरुस्त होंगे तो दोस्तों फाइव सब्सक्राइब अब तक काफी सारे लेक्चर रहें इस पर्टिक्लर लेक्चर में हम डिसकस करेंगे वन वेरी इंपॉर्टेंट सोशल सेक्यॉरिटी स्कीम दो ओल्ड है पर एक्जाम के पॉइंट आव उसे काफी इंपॉर्टेंट है काफी बच्चों ने का कि सर पहले में से जो subject specific social security के questions आएंगे काफी पुरानी स्कीमों में से question आने के chances रहते हैं और वो कोई भी cover नहीं करता ठीक है तो ये cover करने इसलिए बहुत जादा important हमारे लिए रहता है तो मंद्रेगा में से कुछ important सवाल देखेंगे और मंद्रेगा की scheme में आपर discuss करेंगे काफी सारे questions जो है में नरेगा में से निकल सकते हैं पहले मैं आपको 5 questions दिखाऊंगा उसके बाद हम scheme को भी detail में discuss करेंगे मंद्रेगा में से अगर फिर कोई question आजाएगा तो आपका वो नहीं चूटेगा और चलिए शुरू करते हैं पहला सवाल The National Rural Employment Guarantee Act covers the entire country except the districts having कौनसी districts को आपका नरेगा या मनरेगा Act जो है वो cover नहीं करता जिन में 50% urban population है जिन में 75% या उससे जादा urban population है जिन में 100% urban population है या जिनकी urban population 2 3rd के level पर पहुंच चुक है 2 3rd is around 66.66% तो कौनसी districts में आपका नरेगा नहीं लागू किया जाता है ठीक है वैसे सारी country को cover करता है लेकिन कौनसी districts को यह नहीं cover करता है ठीक है factual सवाल है scheme को अगर अच्छे से पढ़ा है तभी answer कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर मैं आपको factual सवाल ही दिखाऊंगा जो ज्यादा तल इस तरह की schemes में से पूछे जाने के chances रहते हैं और statement based question में भी वो क्या करते हैं कई बार इसी question की statement बना देंगे ठीक है वार आपको दो-तिन statement से देंगे एक साथ और पूछ लेंगे कि बताओ कौन सी correct है कौन सी wrong तो वहाँ पर भी अपना easily जो है निकल जाता है ठीक है तो answer यहाँ पर है आपका option C जिन districts में 100% urban population है वहाँ नरेगा जो है नहीं implement किया जाता है ठीक है महाँ पर मनरेगा नहीं होता है चलिए next which of the following is incorrect about the eligibility criteria for enrollment under नरेगा eligibility criteria के उपर सवाल पूछा गया है और incorrect आप से पूछा गया है incorrect correct मैं बार बार आपको बोल रहा हूं आपने आदर डाल लेनी है correct or incorrect की so the person must be citizen of India पहली चीज दूसरी चीज कहता है the job seeker must have completed 18 years of age मतलब कि 18 या 18 से उपर के लोग होने चाहिए नरेगा में काम करने के लिए लेकिन हमारे factories act में तो 14 साल से उपर के लोगों को भी काम करने के लिए बोला जाता है तो यह statement हो सकता है कि गलत हो the application has to be made to the gram panchayat अगर आप enroll करना चाहते है अपने आप पन चाहत में देनी पड़ेगी यह statement का मतलब है option D कहता है applicant must volunteer खुद से आपको volunteer करना पड़ेगा चाहे फिर वो unskilled हो चाहे वो skilled labor हो ठीक है तो इन में से कौन सा statement आपका गलत है confusing हो सकता है question अगर scheme को ध्यान से ना पड़ा हुआ हो ठीक है खुद से answer करने की कोशिश फिर अंसर देखेगा तो अंसर इस case में होगा आपका option D option D देखो citizen of India होना चीए पहली statement बिल्कुल सही है दूसरी statement क्या कहता है कि 18 से उपर का होना चीए 18 साल complete हो जाने चीए यानि कि adult होना चीए तो कई बाड़ हमारे mind में confusion ही आ जाती क्योंकि factories act वगेरा में और काफी act मे यह बताया गया है कि 14 साल से उपर के जो बच्चें वो काम कर सकते हैं in the non-hazardous industries ठीक है non-hazardous industries में तो काम कर सकते हैं ठीक है तो मनरेगा में लेकिन 18 साल minimum age है नहीं तो आपको जॉब नहीं मिलेगी उसके बाद application अगर आप जो है मनरेगा के इंडर काम लेना चाहते हैं त जो महत्मा गांधी national rural employment guarantee act है यह unskilled labor के लिए unskilled job के लिए जो है act बनाया गया है ना कि skilled labor के लिए क्योंकि यहाँ पर slash skilled लिखा हुआ है इसी वज़े से यह जो question है वो यह जो statement है वो गलत हो जाता है और चलिए okay so eligibility criteria यहाँ पर भी आपका लिस्टेड है इसको आप ध्यान से एक बार जो है screenshot इसका ले सकते हो चलो next question देखो within what radius an individual must be ordinarily assigned the work under मनरेगा अगर कोई individual मनरेगा के अंडर job application file करता है तो ordinarily उसको कितने किलोमेटर के अंदर अंदर मतलब उसका जो residence है उसका जो गाउं है उस काम देना है ठीक है ordinarily ठीक है तो तीन किलोमेटर पांच किलोमेटर दस किलोमेटर बारा किलोमेटर बहुत factual है यह question ठीक है आता है तब यह answer कर सकते है option हो जाएगा option B five kilometer five kilometer is the correct answer ordinarily आपको उसको पांच किलोमेटर के दायरे के अंदर अंदर जो है काम देना है अच्छा यह सा पांच किलोमेटर से दूर उसको काम दिया जाता है for example 5 kilometer के radius में काम available ही नहीं है तो उसकेस में act क्या कहता है कि आपको उसको 10% जो है extra पैसे देने पड़ेंगे उसके wages से 10% extra पैसे देने पड़ेंगे extra allowance देना पड़ेगा जो भी उसका traveling में खर्चा आएगा ठीक है तो यह स किस पीरेड पर maximum कितने time की आप दे सकते होगी आपको daily देनी पड़ेगी weekly देनी पड़ेगी उससे जादा प्लेट नहीं कर सकते fortnightly देनी पड़ेगी या monthly देनी पड़ेगी maximum कितना period हो सकता है जिसमें आपको wages pay करनी ही करनी है जैसे जब हम बात कर रहे थे जब हम wages act की बात कर रहे थे अगर आपने वीडियो देखनी हो जो हमने labor code में videos की है wages act में wages code में तो उसमें हमने देखा था कि भाई वो daily भी हो सकता है weekly भी हो सकता है fortnightly भी हो सकता है monthly भी हो सकता है monthly से late नहीं हो सकता तो similarly manrega में क्या होगा manrega में कहा गया है कि fortnightly से late नहीं हो सकता यानि कि आपको 14 दिन में maximum पैसे देने ही देने है ठीक है आप उससे जादे delay नहीं कर सकते हर worker को जो manrega में काम कर रहा है उसको हर 14 दिन में आप maximum payment करना ही करना है ठीक है चलिए last question उसके बाद scheme को discuss करेंगे what is the ratio of wage and material that has to be maintained under manrega manrega scheme में for example अगर सरकार 100 रुपे खर्च कर रही है तो यह 100 रुपे किस ratio में खर्च होएंगे कितना पैसा जो है वो wages की तरफ जाएगा यानि कि जो लोग काम कर रहे हैं उनकी salaries की तरफ जाएगा wages की तरफ जाएगा और कितना खर्चा जो है material यानि कि समान जो इस्तेमाल हो रहा है उसकी तरफ जाएगा यह भी specify किया गया है इसके under scheme के अंडर manrega act के अंडर तो factual question है दुबारा से क्या answer होगा इसमें इसमें आपका answer होगा option b 60 ratio 40 साथ रुपे जो है 100 में से जाएंगे wages के लिए और 40 रुपे जाएंगे material के लिए तो यह ratio जो है maintain करनी होती है answer b हो जाएगा ठीक है चलिए अब manrega scheme को discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले adult member rural household के जो willing है unskilled manual work करने के लिए वो apply कर सकते हैं register कर सकते हैं अपने आपको और registration वो writing में कर सकते हैं या orally भी वो gram panchayat के पास जाकर register कर सकते हैं ठीक है gram panchayat फिर verification करेगी उस व्यक्ति की और फिर job card एक issue किया जाएगा इस job card के उपर उस व्यक्ति की photo होगी ठीक है जितने भी adult member है उसके घर के जो willing है मनरेगा के अंडर काम करने के लिए ये job card उनको बना करके दिया जाएगा और ये एक free of cost job card होगा और job card जो है act में सीधा सीधा लिखा गया है कि जब member जब कोई बंदा जब कोई व्यक्ति अपनी application देने आता है gram panchayat को तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर आपको उसको job card issue करना है ठीक है आपको उसको job card issue करना है जब job card उसको मिल जाएगा तब वो जो interested person है जो employment चाहता है मनरेगा के अंडर उसको उसमें बताना होगा उसको एक application file करनी होगी और उसमें उसको बताना होगा कि वो कब से काम अपरेल से काम करना शुरू करना चाहता हूं ठीक है अब मनरेगा में आप सब जानते हैं कि minimum employment जो है वो 100 days की है अभी covid के चलते हुए सरकार ने इसको 150 days कर दिया था ठीक है covid के चलते हुए सरकार ने क्या कर दिया था 150 days कर दिया था तो 150 days है for example तो 1 April को for example उसने का मैं काम करन शुरू करना चाहते हूं उसको end date भी बतानी होगी कि आप भी कितने दिन के लिए काम करना चाहते हो एक महीने के लिए काम करना चाहते हो दो महीने के लिए करना चाहते हो या पूरे 1500 दिन के लिए करना चाहते हो ठीक है तो वह उसमें वह भी बताएगा लेकिन एक condition यह है क कि minimum उसको 14 दिन के लिए तो काम करना ही करना पड़ेगा, यानि कि वो यह नहीं कह सकता कि मैं सिरफ 1 अपरेल से 10 अपरेल तक काम करना चाहता हूँ, नहीं, minimum 14 दिन उसको काम करना ही करना पड़ेगा, उससे कम काम का इसमें provision नहीं है, बहुत important point है, directly पूछा जा सकता है, तो minimum 14 दिन है, ठीक है जी, उसके बाद, जब application आ गई, कि हाँ भी मैं आपरेल से काम करना शुरू करना चाहता हूँ, या जिस भी date से मैं काम करना शुरू करना चाहता हूँ, जो gram पंचायत है, उसको ये देखना होगा, कि उस व्यक्ति को application फाइल करने के 15 दिन के अंदर अंदर काम जो है, वो मिल जाए, ठीक है, 15 दिन के अंदर अंदर उसको काम मिल जाना चाहिए, और अगर उसको 15 दिन के अंदर अपनी application फाइल करने के बाद काम नहीं मिलता तो उसको unemployment allowance यानि कि बेरोजगारी बता जो है वो देना पड़ेगा अगर उसको 15 दिन के अंदर अंदर काम नहीं मिलता अगर गराम पंचायत के पास या state government के पास काम ही नहीं है तो वो क्या करेंगे काम पे कैसे लगाएंगे तो उस case में सिधा बोल दिया गया कि unemployment allowance दोगे और यह जो unemployment allowance का खर्चा होगा यह सारे का सारा खर्चा जो है वो state government bear करेगी state government bear करेगी ठीक है यह वाला point अल्रेड हम discuss कर चुके है next dollar point 5 km के radius के अंदर अंदर आपको जो है उसको काम प्रोवाइड कराना पड़ेगा और अगर आप नहीं करा पाते हैं तो आपको उसको 10% extra wages देनी पड़ेंगी और नेक्स्ट जो wages हैं वो minimum wages act 1948 के तहत आपको उसको pay करनी पड़ेंगी अब आपको दिमाग में सवाल आ रहा है कि सर आपने जब wage code कराया था तब आपने कहा था कि minimum wages act खतम हो गया ठीक है wage code के अंदर ही subjume हो गया पर मैंने आपको एक और चीज़ भी करवाई थी wage code के अंदर कि कौन से कौन से ऐसे कानून है कौन से कौन से ऐसे areas है जहां पर जो ये wage code है उसका effect नहीं आएगा जो 2019 का wage code है उसका कोई effect नहीं आएगा उसमें से एक मनरेगा भी था तो मनरेगा में जो system जैसा चल रहा है वैसा ही चलेगा ठीक है तो 1948 minimum wages act लगेगा for agriculture laborers in the state और minimum wages इसके according provide कराई जाएंगी unless the center notifies a wage rate ठीक है अगर center notify कर देता है कि यह wage rate है तो वो different thing है अगर center नहीं notify करता है तो wages act के अंडर ही जो है यह चलेगा और इसमें सिधा सिधा यह भी बोला गया है कि जो center है जब वो wage rate set करेगा तो वो 60 per day से कम पर wage rate नहीं set कर सकते 60 per day पर wage rate से wage rate कम नहीं set कर सकते important है याद रखेंगे और act में यह भी लिखा गया है कि equal work के लिए equal wages provide कराई जाएंगी both men and women को ठीक है wages में कोई भी discrimination नहीं होना चाहिए okay wages जो है वो daily rate या peace rate के हिसाब से आपको pay करनी पड़ेंगी और disbursement of wages जो है वो weekly basis पर जो है आपको करनी है maximum आप fortnight basis पर कर सकते हो लेकिन उससे late आपको नहीं करना है one third beneficiaries मनरेगा के कम से कम women होने चाहिए यह भी एक important point है question बन सकता है directly work site facilities भी provide करानी पड़ेंगी like crutch drinking water shade okay और the shelf of the project for a village will be recommended by gram sabha and approved by the zilla panchayat ठीक है जो भी project होंगे gram sabha उसको approve करेगी at least 50% of the work will be allotted to gram panchayat for execution ठीक है ताकि जो local bodies है उनको भी participation मिल सके और वो जो local area projects है वो मनरेगा का इस्तमाल करके उन projects को भी implement कर सकें okay permissible work predominantly predominantly conserve work जो है मनरेगा के अंडर लिया जाएगा जैसे water and soil conservation के लिए forestation के लिए land development works के लिए 60 to 40 wage and material ratio आपको इस्तेमाल करना इसमें यह हमने question में पहले भी देख लिया and no contractors and machinery is allowed ठीक है unskilled अगर आपको labor provide करानी है अगर आप बड़ी बड़ी machinery रख दोगे तो कोई फाइदा नहीं रहेगा act का ठीक है इसलिए इसमें का गया है कि कोई contractor या machinery का इस्तमाल नहीं किया जाएगा अब cost sharing के बात करते हैं wage cost जो होगी यानि कि जो wages pay होंगी लोगों को उसका 100% खर्चा जो है वो central government उठाएगी ठीक है 100% खर्चा wages का कौन उठाएगा central government उठाएगा और जो material cost है जो material इस्तेमाल हो रहा है उसमें 75% खर्चा कौन उठाएगा central government उठाएगा बाकी का 25% जो है state government उठाएगा social audit का का काम भी करेगी ग्रामसभा ठीक है यह important है सीधा सीधा सवाल statement based question में पूछा जा सकता है कि under the mandrega act the responsibility of social audit has been given to ग्रामसभा ठीक है सीधा सवाल आएगा सीधा तो यह सारी statements रट लेनी हैं आपने grievance redressal mechanism भी होगा अगर कोई grievance हैती है किसी worker की उसको अगर timely काम नहीं मिल रहा उसका job card proper way में नहीं बना उसको unemployment allowance नहीं मिला है तो उसके लिए grievance redressal mechanism भी आपको form करना पड़ेगा ठीक है और सारे के सारे जो भी accounts हैं जो भी records हैं चाहे वो कोई infrastructure create हो रहा है या कुछ build up हो रहा है तो उस case में सारे के सारे accounts और records जो हैं वो public scrutiny के लिए available होने चाहिए इस scheme के अंडर ठीक है ताकि openness रहे scheme में तो ये भी इसमें mention किया गया है चलिए तो यहाँ पर हमारा मन्रेगा खतम हो गया है मन्रेगा में से almost आपके सारे questions जो आप crack हो जाएंगे अगर कोई भी question मन्रेगा कि scheme से related आता है तो वो easily आप कर लोगे तो मिलेंगे अब नेक्स वीडियो में चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा share करना मत भूलिएगा जादा हे जादा बच्चों को जोडने की कोशिश कीजिए मज़ा आएगा और बाकी की playlist साबकी screen के उपर है वो भी देख लीजएगा काफी helpful रहेंगी मिलते हैं अगली class में तब तक के लिए all the best and bye bye